नमस्कार दोस्तों, मैं आप सभी का अपने YouTube channel spy tutorial में स्वागत करता हूं। उम्मीद करता हूं आप लोगों की तैयारी बहुत ही अच्छी चल रही होगी। अभी तक हमने जितना कुछ भी सीखा वो सब समझ में आ गया होगा। जैसा कि पिछले सेशन में हम लोगों ने Rotational Motion को चालू किया था, जिसमें उसके सारे बेसिक कॉन्सेप्ट को पिछले सेशन में कवर कर दिया था। आज के सेशन में हम moment of inertia के बारे में डिस्कस करेंगे। आपको फील आ जाएगा moment of inertia होता क्या है। शांति से आप 35 से 40 मिनट सुनिए, सारा डाउट आपका क्लियर हो जाएगा। तो चलिए सेशन को शुरू करते हैं बिना टाइम वेस्ट किए हुए। तो चलो moment of inertia पहले समझते हैं इसका मतलब होता क्या है। देखो नाम से ही क्लियर है, मोमेंट मतलब क्या होता है। मैंने आपको मोमेंट और torque Newton law of motion में सिखाया था कि घूमने की प्रवृत्ति, किसी पॉइंट के अबाउट अगर किसी दूरी पर फोर्स लगे तो उसके अक्रॉस वो बॉडी मूव होती थी कि नहीं। और यहाँ बोल रहा है moment of inertia मतलब उसके इनर्शिया के कारण घूमना। जैसे एक कोई देखो एक छोटा सा ब्लॉक है, आप इसको इस एक्सिस के अलोंग घुमाओ, आराम से घुमा लोगे, लेकिन इसी ब्लॉक को हम बहुत ज़्यादा हैवी कर दें फिर घुमाना डिफिकल्ट होगा कि नहीं, डिफिकल्ट होगा। तो ये सब किस पैरामीटर पे डिपेंड करता है, कैसे कैसे इसके वेरिएबल्स होते हैं, वो सब सारे फार्मूले को हम इसके अंदर सीखने वाले हैं। जैसे आप व्हील देखे होंगे, व्हील पे क्यों हम उसके पेरीफर पे ज़्यादा मास देते हैं, या आपका जो फ्लाई व्हील होता है उस पे मास का डिस्ट्रीब्यूशन क्यों बीच बीच में होल दिया जाता है, वो सब सारा कॉन्सेप्ट इसमें हम कवर करने वाले हैं। और इसके लिए अगर आपने न्यूटन्स लॉ ऑफ मोशन में वो लेक्चर देखा होगा, इनर्शिया का मतलब क्या होता था कि अगर कोई बॉडी रेस्ट में है तो रेस्ट में ही रहेगी जब तक उस पर कोई फोर्स ना लगाया जाए, और अगर कोई बॉडी मोशन में है वो मोशन में ही रहेगी जब तक उस पर कोई भी फोर्स लगा के रोका ना जाए, जिसको लॉ ऑफ इनर्शिया हम बोलते थे। इसी तरह यहाँ पे moment of inertia मतलब किसी पॉइंट के अबाउट घूमने की प्रवृत्ति, जिसको यहाँ पे टार्क जनरेट होगा, तो उसी सारे पॉइंट को हम इस पे कवर करने वाले हैं। चलिए उसके डेफिनेशन को मैंने ऑलरेडी लिख लिया है, इसको एक एक करके रीड करते हैं, फिर इसको समझते हैं कि आखिर ये कह क्या रहा है। तो देखो पहला point, moment of inertia gives a measurement of the resistance of a body to a change in its rotation motion. देखो जब इसको हम यहाँ से घुमाएंगे तो ये क्या घूमेगा, ये तो रेस्ट में है तो रेस्ट में ही रहने की कोशिश करेगा, घूमेगा नहीं। तो वही वो बोल रहा है कि जब उसको हम Rotational Motion देंगे वो कितना अपोज करेगा, उसी को हम उस बॉडी का moment of inertia बोलते हैं। समझ में आया पहला पॉइंट? अच्छे से समझिए क्योंकि moment of inertia के 3 से 4 लेक्चर होंगे। जो आज का सेशन है पूरा बेस है, बहुत सारे स्टूडेंट को इंजीनियरिंग तक ये समझ में ही नहीं आता, इसलिए अच्छे से सीखिए, इसमें कुछ नहीं है, केवल बेसिक से कॉन्सेप्ट है। एक बार आपको फील आ जाएगा, कैसा भी कॉन्सेप्ट कैसा भी क्वेश्चन पूछे आप उसको इजीली कर लोगे। चलो अगला point, It can be described as a quantity that decides the amount of torque needed for a specific angular acceleration in a rotational axis. देखो जब इसको हम घुमाएंगे तो यहाँ पे क्या जनरेट होता है, यहाँ पे टार्क जनरेट होता है इसके अराउंड। जब हम घूमने की कोशिश करेंगे तो ये वही बोल रहा है कि इस एक्सिस के अबाउट जब हम टार्क लगाएंगे, कितना टार्क चाहिए उसको घुमाने के लिए, उसको हम moment of inertia बोलेंगे। Third point, the moment of inertia is also known as the angular mass of rotational inertia. तो moment of inertia को ही कभी-कभी हम angular mass of rotational inertia बोलते हैं। एंगुलर क्यों बोलते थे? आपको अगर सर्कुलर मोशन में रीड किया होगा, वहां भी एक एक्सिस के अराउंड एंगुलर मोशन करता था जहां पे थीटा आता था। तो कभी-कभी moment of inertia को angular mass of rotational inertia बोलते हैं, तो ये भी रहे, कंफ्यूज मत होइएगा। अगला point, the moment of inertia is usually specified with respect to a chosen axis of rotation. देखो जो आपका moment of inertia है, ध्यान से देखिए, ये आपका एक्सिस पे डिपेंड करता है। अगर मानो मैं यहां से घुमाने की कोशिश करूं तो इसका moment of inertia अलग आएगा अगर ये कोई डिस्क है, और इसी को अगर मैं एक्सिस चेंज कर दूं, अब इसके एक एंड से घुमाने की कोशिश करूं तो फोर्स कुछ अलग आएगा, जो टार्क लगेगा, यहाँ पे टार्क अलग आएगा, यहाँ पे भी टार्क अलग आएगा। वही ये कह रहा है कि जो आपका moment of inertia है वो हम कौन सा एक्सिस चूज कर रहे हैं उस पे डिपेंड करता है। देखो ये जो इतने सारे पॉइंट मैंने लिखे हैं, आपके ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन जो थ्योरेटिकल बनेंगे इसमें से बनने के चांसेस बहुत ही ज़्यादा हैं। जैसे पूछ लेगा moment of inertia आपका एक्सिस पे डिपेंड करता है कि नहीं, अगर आपको कॉन्सेप्ट नहीं पता है तो आप गलत कर दोगे। तो क्या होगा कि जैसे जैसे हम एक्सिस चेंज करेंगे वैसे वैसे हमारा moment of inertia change होता चला जाएगा। अगला पॉइंट है, it mainly depends on the distribution of mass around an axis of rotation. तो देखो ये कह क्या रहा है, यहाँ पे मैं अगला डायग्राम बनाता हूं कि अगर हमारा जो कोई मान लेते हैं यहाँ पे मास डिस्ट्रीब्यूशन है, इधर ज्यादा मास है इधर कम मास है, कोई ये सिस्टम है और इसके अराउंड ये घुमाया जा रहा है, तो जो आपका moment of inertia है, एक्सिस का रोटेशन, ये मास का कैसा डिस्ट्रीब्यूशन हुआ है उस पे भी डिपेंड करता है। समझ में आया? अगर जिधर ज्यादा मास है उधर आपका moment of inertia ज्यादा आ जाएगा, जिधर कम है उधर कम रहेगा। अगला point, moment of inertia varies depending on the axis that is chosen. देखो यहाँ पे जो मैंने एक्सप्लेन किया, अगर हम एक्सिस चेंज करेंगे तो हमारा moment of inertia भी चेंज हो जाएगा। समझ में आया कि नहीं? इतना सारा पॉइंट अच्छे से इसको समझ लीजिए क्योंकि सारा कॉन्सेप्ट इसी में छिपा हुआ है। अभी आगे हम क्वेश्चन करेंगे, सारा डाउट आपका क्लियर हो जाएगा। चलो अगला point, moment of inertia is the sum of the product of the mass of every particle with its square of the distance from the axis of rotation. देखो ये सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि अगर हमें किसी भी पार्टिकल का moment of inertia निकालना है जिस एक्सिस से वो घूम रहा है वहाँ से उस पॉइंट के डिस्टेंस का स्क्वायर इंटू उसके मास का मल्टीप्लाई कर देंगे तो हमें उस पार्टिकल का moment of inertia मिल जाएगा। समझ में आया कि नहीं? चलो यहाँ पे मैं एग्जांपल के थ्रू आपको एक्सप्लेन करता हूँ। तो देखो ये क्या मैं मान लेता हूँ, यहाँ पे एक हमारा मास है, ठीक। अब इसको मैं क्या करता हूँ, एक एक्सिस है, इसके अराउंड घुमाने की कोशिश करता हूँ। ये मास है एम, और यहाँ से यहाँ डिस्टेंस कितना है, जहाँ से घूम रहा है यहाँ से इसका डिस्टेंस है आर। तो जो हमारा moment of inertia आएगा आई, moment of inertia को हम आई से लिखते हैं, यहाँ नोट में लिख लीजिए, इसका जो सिंबल है रिप्रेजेंटेशन वो क्या है, आई। तो जो moment of inertia आई आएगा, यहाँ पे लिख देता हूँ आई क्या है, moment of inertia. तो ये देखो क्या इस पॉइंट में कह रहा है, मास और उसका कितना लेंथ है उसका स्क्वायर, तो I equal to M R square. समझ में आया कि नहीं? अगर ये सिंगल है, ऐसे मल्टीपल पार्टिकल रहेंगे उनका हम अलग अलग निकालेंगे, उसको भी मैं यहाँ पे आपको दिखा देता हूँ। समझ में आया कि नहीं? कोई एक सिंगल पार्टिकल था, ये देखो इस एक्सिस के अलोंग घूम रहा है। अगर हमसे इस पार्टिकल का moment of inertia पूछे तो हम कैसे निकालेंगे? एक कॉन्सेप्ट याद रखना, जो मास है वो जिस एक्सिस से घूम रहा है वहां के डिस्टेंस का स्क्वायर इनटू उस मास का मल्टीप्लाई कर देना, आपको moment of inertia मिल जाएगा। अब चलो इसकी यूनिट देखते हैं, एसआई यूनिट। यूनिट क्या होगी? मास इनटू डिस्टेंस का स्क्वायर है। मास की यूनिट केजी और आर क्या है, लेंथ। लेंथ की क्या होती है, मीटर, तो केजी मीटर स्क्वायर। और इसका डायमेंशंस क्या होगा? डायमेंशंस होगा केजी का क्या होता है, एम, और मीटर का एल, लेंथ से मेजर करते हैं एम एल स्क्वायर। समझ में आया कि नहीं? कुछ नहीं किया, आपको मैंने यूनिट एंड मेजरमेंट में डायमेंशनल एनालिसिस सिखाया था, अगर आपको नहीं आता एक बार जाके वहां से देख लीजिए, सारा डाउट क्लियर हो जाएगा। अब देखो ये तो रहा moment of inertia जब हम सिंगल पार्टिकल के लिए निकालते हैं। अगर हमारे पास मान लो मल्टीपल पार्टिकल हैं जो डिस्ट्रीब्यूट हुए हैं, उसको हम कैसे निकालेंगे, यहाँ पे ध्यान से देखिए। पहले इसको आप समझिए, ये रहा हमारा एक्सिस। देखो moment of inertia में सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है एक्सिस ऑफ रोटेशन, किस एक्सिस के अलोंग आपके सारे पार्टिकल मूव कर रहे हैं। तो ये रहा, हम मान लेते हैं यहाँ पे हमारा एक्सिस ओ, ठीक, इसके अराउंड सारे हमारे घूम रहे हैं। यहाँ पे एक पार्टिकल ले लेते हैं एम वन, और इस एक्सिस से इसका डिस्टेंस कितना है, इसका डिस्टेंस यहाँ से मान लेता हूँ आर वन है, ठीक। इसी तरह एक दूसरा पार्टिकल ले लेता हूँ एम टू, अब जहाँ से घूम रहा है यहाँ से अपने को डिस्टेंस देखनी है। यहाँ से डिस्टेंस कितना है, आर टू। ऐसे ही बहुत सारे पार्टिकल हैं इन नंबर को, जिसको हम क्या बोलते थे, सिस्टम। तो चलो मान लेता हूँ एक और पार्टिकल है यहाँ पे, ऐसे बहुत सारे मिला के इन नंबर ऑफ पार्टिकल, तो इसका मास हो गया एम एन। यहाँ से जो इसकी डिस्टेंस आई है वो क्या है, और ये डिस्टेंस परपेंडिकुलर होगी, याद रखना। ये क्या है, आर एन, ठीक, आर एन। अब अगर इसका हमें moment of inertia लिखा जाए तो यहाँ पे पर मैं आपको पहले लिख देता हूँ क्या है, if a system of particle, if a system of particle, if a system of particle made, देखो जो वहाँ पे है उसी को यहाँ ही लिख रहा हूँ, made n number of particle, यही है ना, मेड नंबर ऑफ पार्टिकल्स, बहुत सारे नंबर से मिलके बना हुआ है। उसका हमें moment of inertia कैसे लिखेंगे उसी को यहाँ पे लिखते हैं। तो यहाँ पे क्या है, नंबर ऑफ पार्टिकल्स, मासेस कितने हैं हमारे, मासेस जो है एम वन, एम टू, ऐसे कितने मासेस हैं टोटल, एम एन, ठीक, हमारे एम एन है। और किस डिस्टेंस पे है, at a distance R one R two, कहाँ तक है, आर एन तक, at a distance R one R two. और ये कहाँ से डिस्टेंस लिए जा रहे हैं, इंपॉर्टेंट एन है, आर एन कहाँ से, from the axis of rotation, from the axis of rotation, ठीक। ये समझ में आया कि नहीं? देखो इस क्वेश्चन इसी पे सारे आएँगे जो सिंगल मास वाले रहेंगे। आज के सेशन में हम सिंगल देखेंगे, अगले में कंटिन्यूअस डिस्ट्रीब्यूशन देखेंगे। तो इसको हम कैसे लिखेंगे moment of inertia. अब moment of inertia अगर हमको आई लिखना है तो I equal to हमारा क्या होगा, जितना है सबका हम सम कर देंगे, M one R one square plus M two R two square, ऐसे कहाँ तक जाएगा, एन नंबर ऑफ पार्टिकल तक, M N R N square. और अगर इसे हमें सीरीज में लिखनी है तो समेशन सीरीज में कैसे लिखूँगा, I equal to कहाँ से शुरू हो रहा है, वन से लेके आई की वैल्यू कहाँ तक जा रही है, एन तक। यहाँ mass M I into R I. समझ में आया कि नहीं moment of inertia हम कैसे लिखेंगे? I hope आपको समझ में आ गया होगा। अगर कहीं भी कुछ भी डाउट है वीडियो को एक बार पॉज करिए, फिर से देखिए, सारा डाउट आपका क्लियर हो जाएगा। क्योंकि अगर ये नहीं क्लियर होगा तो क्वेश्चन आप नहीं कर पाओगे। चलिए अब इस पे कुछ क्वेश्चंस करते हैं जो हमने देखा, ताकि वो आपको क्लियर हो सके कि जो हम स्टडी कर रहे हैं एग्जाम में कैसे क्वेश्चन आते हैं। देखो यार moment of inertia एकदम ईजी है, बस आप इसी को याद रखना। एक्सिस से वहाँ तक की डिस्टेंस, कौन सी डिस्टेंस लेनी है, एक्सिस के परपेंडिकुलर वाली डिस्टेंस जो वहाँ पे जा रही है। I hope आपको समझ में आ गया होगा। यहाँ आर आई का स्क्वायर है ना, आर आई का स्क्वायर। चलो।
क्वेश्चन देखते हैं। इस क्वेश्चन को ध्यान से समझिए और इसमें देखो मैंने अलग-अलग एक्सिस पे पूछा हुआ है ताकि आपका सारा डाउट क्लियर हो सके। तो चलो इस क्वेश्चन को मैं करता हूं। पहला क्वेश्चन है और समझिए अच्छे से, क्योंकि एक बार अगर आपने एल्गोरिदम सीख लिया क्वेश्चन हम सॉल्व कैसे करते हैं, तो यार एग्जाम में कैसा भी क्वेश्चन पूछेगा कॉन्सेप्ट सेम रहने वाले हैं, केवल डेटा बदलता है। इसलिए मेथड को सीखिए कि क्वेश्चन कैसे सॉल्व करना है। चलो इसको रीड करते हैं। Many molecules have a simple diatomic dumbbell structure. मान लेते हैं कोई एक डायटोमिक मॉलिक्यूल है जो डम्बल स्ट्रक्चर है। ये क्या बोल रहा है कि let us find the moment of inertia about four axis. देखो ए बी सी डी, हमें चारों एक्सिस के around moment of inertia find out करना है। जो मैंने पहले स्लाइड में नहीं बताया था कि अगर हम एक्सिस चेंज करेंगे moment of inertia हमारा चेंज होता चला जाएगा, ठीक। उसको यहाँ करके देखेंगे। We treat the bodies as point particle with masses m1, ये जो m1 है यह है थ्री के जी और m2 की वैल्यू है फाइव के जी। डी वन की दूरी डी वन यहाँ से यहाँ तक डिस्टेंस है, डी वन की दूरी कितना दिया हुआ है वन मीटर, और डी टू की दूरी कितना दिया हुआ है, डी टू की दूरी दिया हुआ है टू मीटर। समझ में आया कि नहीं? अगर कुछ भी डाउट है क्वेश्चन को पहले अच्छे से समझिए। अब हमें चारों एक्सिस के अराउंड moment of inertia लिखना है। अब हम इसको कैसे लिखेंगे, तो सबसे पहले मैं ए से शुरू करता हूं सीरियल से। तो एक्सिस ए को मैं सिलेक्ट करता हूं, ठीक। देखो अच्छे से देखिए क्योंकि पहला क्वेश्चन है। तो अगर आप एक्सिस ए को सिलेक्ट करोगे, यहां से जो एम वन की दूरी है वो कितना है डी वन, और एम टू की दूरी जो है वो कितनी है डी टू। समझ में आया कि नहीं? तो अगर हम ए एक्सिस के अराउंड moment of inertia लिखेंगे तो क्या होगा, मास इंटू इसके डिस्टेंस का square, M one D one square plus M two D two square, ठीक। अब एम वन हमारा कितना है, एम वन है थ्री के जी, डी वन है one plus M two, M two कितना है फाइव और डी टू कितना है टू का स्क्वायर। जब इसको हम सॉल्व करेंगे थ्री प्लस चार पाँच छः बीस, ये कितना निकल के आएगा ट्वेंटी थ्री के जी मीटर स्क्वायर। इसकी यूनिट क्या है के जी मीटर स्क्वायर। समझ में आया? I hope आपको समझ में आ गया होगा। देखो एक मीटर स्क्वायर एरिया को घुमाने में ट्वेंटी थ्री के जी मास लग रहा है। अगर कभी इससे कोई एक्सप्लेन करने को पूछे तो यहाँ से एक्सप्लेन कर दीजिएगा। I hope आपको समझ में आ गया होगा। अब चलो एक्सिस बी पे देखते हैं। अब एक्सिस बी पे समझिए, जब हम इस एक्सिस को लेंगे तो जो ये पार्टिकल लगा है ये तो इस एक्सिस के साथ ही घूम रहा है। क्या यहाँ पे कोई डिस्टेंस आएगा? कोई नहीं, क्योंकि ये तो एक्सिस पे ही लगा है। इसलिए जहां हम डिजाइन करते हैं उसके रोटेशन को आप देखा होगा फ्लाई व्हील, वहां पे हम बिल्कुल मास नहीं डालते क्योंकि वो उसका वजन ही बढ़ाएगा। देखो ना, ये इसके moment of inertia कोई प्रोड्यूस ही नहीं करेगा, इसका लगाने का कोई इफेक्ट नहीं अगर ये बी के अराउंड घूमेगा। क्यों? क्योंकि ये तो उसके साथ ही घूम रहा है, यहाँ पे कुछ प्रोड्यूस नहीं करेगा। यहाँ पे क्या प्रोड्यूस करेगा, एम टू के कारण आएगा। तो चलो एक्सिस बी, एक्सिस बी।
एक्सिस बी के लिए moment of inertia लिखते हैं। I B equal to M one, यहाँ डी वन क्या आ जाएगा, यहाँ डिस्टेंस क्या है देखो इस एक्सिस से, एम वन की वैल्यू तो जीरो हो गई प्लस एम टू, और देखो इस एक्सिस से एम टू की दूरी कितनी है, यहाँ तक डी वन है, यहाँ तक डी टू है, तो टोटल आ जाएगी D one plus D two का होल स्क्वायर। समझ में आया कि नहीं? I hope आपको आ गया होगा। चलिए वैल्यू पुट करते हैं। आई बी पहला टर्म जीरो हो गया plus M two, M two की वैल्यू कितनी है फाइव और डी वन की वैल्यू वन और टू, तो यह आ जाएगा फाइव वन प्लस टू का होल स्क्वायर। जब इसको हम सॉल्व करेंगे फाइव इंटू नाइन तो कितना निकल के आएगा forty five K G metre square. देखो जब हम बीस से घुमा रहे थे ट्वेंटी थ्री ही लग रहा था, अगर हम किसी से पावर सप्लाई करेंगे कम लग रहा है, लेकिन जैसे हम बी से घुमाना शुरू किए अब कितना लगना चालू हो गया फोर्टी फाइव के जी। हुआ क्यों? क्योंकि इसका कोई इफेक्ट ही नहीं है प्रोड्यूस कर रहा है उसका। अब चलो सी एक्सिस के अराउंड देखते हैं। एक्सिस सी, एक्सिस सी पे देखो जो मास है एम टू, ये मास इसके साथ खुद घूम रहा है, तो क्या इसके कारण कुछ आएगा? कुछ नहीं आएगा। यहाँ से ये आएगा केवल एम वन के कारण। तो चलो इसका लिखते हैं आई सी। आई सी क्या आ जाएगा एम वन, और डिस्टेंस कितनी है अब D one plus D two का whole square plus M two. M two तो एक्सिस पे है जिसके अराउंड घूम रहा है, वो कोई प्रोड्यूस नहीं करेगा moment of inertia में कंट्रीब्यूशन, तो क्या हो जाएगा जीरो। एम वन की वैल्यू कितनी है यहाँ से देख लो, एम वन की वैल्यू है थ्री के जी, तो three into one plus two का होल स्क्वायर। जब इसको हम सॉल्व करेंगे तीन इंटू तीन कितना नौ और ये नौ त्रिक सत्ताईस, तो कितना निकल के आएगा ट्वेंटी सेवन के जी मीटर स्क्वायर। समझ में आया कि नहीं? अब चलो डी के अराउंड देखते हैं। डी के अराउंड तो देख के ही लग रहा है, देखो इस एक्सिस पे दोनों मास घूम रहे हैं, तो क्या moment of inertia कुछ आएगा? कुछ नहीं आएगा। moment of inertia क्या आएगा हमारा? जीरो आएगा। मतलब अगर इस मास को हम इस एक्सिस के अराउंड घुमाएंगे सबसे कम इनर्शिया हमारा लगेगा। समझ में आया कि नहीं? किस एक्सिस से घुमाना इसे आसान रहेगा? डी एक्सिस से। चलो यहाँ पे लिखते हैं axis, axis D, I D. यहाँ पे क्या है आपका एम वन, यहाँ पे परपेंडिकुलर कुछ नहीं है, ये भी zero plus M two into क्या आ जाएगा डिस्टेंस जीरो, तो क्या निकल के आ जाएगा टोटल जीरो। समझ में आया कि नहीं? I D हमारा क्या निकल के आ गया है जीरो। ये हुआ क्यों? I hope आपको समझ में आ गया होगा। अगर कहीं भी कुछ भी डाउट है वीडियो को एक बार पॉज करिए, फिर से देखिए, सारा डाउट क्लियर हो जाएगा। देखो ये जो दोनों मास थे इसी के अराउंड घूम रहे हैं, समझ में आया कि नहीं? यहाँ से हम डी के अराउंड घुमाएंगे सबसे आसानी से हमारा Rotational Motion होगा। ए के अराउंड घुमाएंगे ट्वेंटी थ्री लग रहा है, बी के अराउंड घुमाएंगे कितना लग रहा है पैंतालीस, और सी के अराउंड ट्वेंटी सेवन। तो अगर हमसे पूछे कभी कि चारों में से सबसे कम moment of inertia कहाँ पे निकला, एक्सिस डी पे। I hope आपको समझ में आ गया होगा। चलिए एक और क्वेश्चन करते हैं ताकि आपका कॉन्फिडेंस आ जाए।
देखो सिंगल पार्टिकल में ऐसे ही निकालेंगे और सेम ऐसे ही आपका डबल पार्टिकल में आएगा, बस एकदम बेसिक्स क्लियर रहेगा ना। एग्जाम में हर कैसा भी क्वेश्चन पूछे, केवल बेसिक कॉन्सेप्ट क्लियर होने चाहिए, एग्जाम एकदम इजी होता है। लोग इसलिए नहीं कर पाते कि उनका बेसिक्स ही नहीं क्लियर रहता। चलो इस क्वेश्चन को रीड करते हैं, फिर इसको सॉल्व करते हैं। देखो इसमें कह क्या रहा है, four point masses lie at the corners of a rectangle with sides of length 3 metre and 4 metre as shown in figure. देखो एक रेक्टेंगल है जिसका लेंथ दिया है 4 मीटर और विड्थ दिया है 3 मीटर। आपसे पूछ रहा है find the moment of inertia about each of the diagonal. इस डायगोनल के अराउंड देखो इसका नाम ए दिया है और इस डायगोनल के अराउंड इसका नाम बी दिया है। और एम, एम की जो वैल्यू है कितना लेना है, एम की वैल्यू अपने को लेनी है 1 केजी। तो डायगोनल जो ए दिया है इसके अराउंड moment of inertia कितना आएगा और डायगोनल बी के अराउंड कितना आएगा, ये दोनों का पूछ रहा है। क्वेश्चन समझ में आया कि नहीं? यहाँ डायग्राम भी उसने दे रखा है। अब ध्यान से देखो जो हमारा moment of inertia आता था वो क्या आता था, आपका जो पॉइंट घूम रहा है वहां से उसकी डिस्टेंस उस एक्सिस से। और ये देखो ये एक्सिस है, पहले मैं ए को कंसीडर करता हूं, अगर इस एक्सिस से घूम रहा है तो इसका परपेंडिकुलर डिस्टेंस देखो क्या ये कुछ पार्टिकल जो एम और थ्री एम कुछ कंट्रीब्यूट करेगा, कुछ नहीं करेगा। जब ए के अराउंड घूमेगा तो कौन कौन मास कंट्रीब्यूट करेंगे, एक फोर एम करेगा और टू एम करेगा। तो इनका हमें डिस्टेंस चाहिए इस एक्सिस से, परपेंडिकुलर डिस्टेंस कि कितना ये हो रहा है। तो अगर हमें किसी तरह ये डिस्टेंस पता चल जाए जो मैं कलर कर रहा हूँ और ये डिस्टेंस, तो दोनों एक्सिस पे देखो सेम आने वाला है, हम आराम से निकाल लेंगे कि नहीं। जब इधर से हम निकालेंगे वही कॉन्सेप्ट यहाँ लगेगा, वही यहाँ लगेगा। क्यों? क्योंकि रेक्टेंगल का डायमेंशंस नहीं बदल रहा, तो परपेंडिकुलर डिस्टेंस चारों केस में समान आने वाला है। अब उसको हम निकालेंगे कैसे, यहाँ पे समझते हैं। आप ध्यान से देखो, अगर इसको मैं क्या नाम दूं, सी, इसको नाम सी ए बी तो दिया ही है, इसको डी। अब आप ध्यान से देखो ट्रायंगल मैं क्या बना रहा हूं, ट्रायंगल यहाँ पे ए सी डी। चलो अगला स्लाइड दे देता हूं। यहाँ पे जो ट्रायंगल है कुछ इस तरीके से है कि नहीं, इसकी लेंथ 4 है, इसकी लेंथ 3 है, 3 है, ए 4 है, तो ए लेंथ कितना आएगी, अगर एक पाइथागोरस हम लगाएंगे ए लेंथ आएगी 5। तो यहां से आप बताओ अगर हम जो साइन निकालेंगे साइन 30, यहां से आपको एक ट्रायंगल में रटवाया था कितना आता था 37 डिग्री, तो यहां से क्या निकल के आता था साइन 37 डिग्री इक्वल टू क्या निकल के आएगा 3/5। समझ में आया कि नहीं? तो हमारा ये एंगल कितना बना, ये एंगल जो यहाँ पे बना ये बना 37 डिग्री, और जब ये 37 बना तो ए कितना बनेगा, ए अगर टोटल 90 डिग्री है, 90 में से 37 घटाओगे तो ए एंगल बनेगा 53 डिग्री। समझ में आया कि नहीं? वही इस केस में लगेगा, चारों केस में वहां वही लगने वाला है। ऐसे ही यहाँ पे आप देखोगे क्या है 3, यही लंबाई है ना, थ्री बाई फोर, यहाँ पे भी ये थर्टी सेवन आएगा और ये पूरा इस साइड कितना आएगा, यहाँ से यहाँ तक ये पूरा आएगा फिफ्टी थ्री। अब ये लेंथ तीन है, हमें ये डिस्टेंस चाहिए इसके अराउंड एक्सिस पे, तो इस पे तो इसका कॉस कंपोनेंट आएगा और इसके परपेंडिकुलर क्या आएगा, इसके परपेंडिकुलर आपका साइन कंपोनेंट आएगा। तो जो डिस्टेंस होगा वो क्या होगा, थ्री साइन फिफ्टी थ्री, यही होगा ना, थ्री साइन फिफ्टी थ्री इस एक्सिस से जो ये एंगल्स बना रहे हैं। समझ में आया कि नहीं क्वेश्चन में क्या आपसे कहना चाह रहा है? देखो ये जो थ्री मीटर है इस एक्सिस से कितना एंगल बना रहा है, इस एक्सिस से कितना बना रहा है, देखो 53 डिग्री। तो हम कितना लेंथ निकालेंगे, थ्री साइन फिफ्टी थ्री। तो यहाँ लिख देता हूँ जो लेंथ आया है परपेंडिकुलर डिस्टेंस थ्री साइन फिफ्टी थ्री। जब इसको हम सॉल्व करेंगे, अगर ये थर्टी सेवन है फिफ्टी थ्री, फोर बाई फाइव, तो कितना निकल के आएगा, फोर बाई फाइव मतलब टू पॉइंट फोर मीटर। ठीक, तो जो हमारा वो लेंथ निकल के आया है परपेंडिकुलर कितना निकल के आया है, टू पॉइंट फोर मीटर। हर केस में सेम रहने वाला है। चलो यहाँ पे मैं लिख देता हूँ कि क्या क्या हो रहा है। For each mass we need its perpendicular distance. For each mass, जो चारों मास है, for each mass we need perpendicular distance. Perpendicular को ऐसे लिख रहा हूं, परपेंडिकुलर डिस्टेंस समझ में आया कि नहीं? परपेंडिकुलर डिस्टेंस कहां से ले रहे हैं, फ्रॉम द एक्सिस. जो हमने किया उसको यहाँ पे वर्ड में लिख दे रहा हूं क्योंकि ये बहुत ही कॉन्सेप्चुअल है, एक बार आप समझ जाओगे आराम से कर लोगे। तो चलो अब यहाँ पे लिखते हैं for each axis, for each axis two masses do not contribute. देखो यहाँ पे जो दो मासेस हैं, अगर ये घूमेगा ये दोनों नहीं करेंगे, बी का राउंड घूमेगा फोर एम और टू एम नहीं करेंगे। तो यहाँ पे मैं नहीं लिख सकता for each axis two masses do not contribute, two masses do not contribute moment of inertia, do not contribute moment of inertia. तो कौन कौन से करेंगे, वो दो ही करेंगे और उनका हमें क्या चाहिए, other two are the same distance. जो दो दूसरे प्रोड्यूस कर रहे हैं वो क्या है, सेम डिस्टेंस पे ही है, other two are same distance. समझ में आया कि नहीं? और वो सेम डिस्टेंस कितना है, सेम डिस्टेंस 2.4 मीटर है। समझ में आया कि नहीं? अब सारा चीज एकदम इजी हो गया है। अब चलो पहले आई ए के अराउंड लिखते हैं। आई ए के अराउंड हम लिखेंगे क्या आएगा, ये तो कुछ नहीं प्रोड्यूस करेगी, फोर एम प्रोड्यूस करेगा और इस एक्सिस के अराउंड इसका डिस्टेंस कितना है, 2.4। तो चलो आई ए के अराउंड में यहाँ पर मैं लिखता हूँ फोर एम इंटू टू पॉइंट फोर का होल स्क्वायर प्लस अगला मास कौन है, टू एम, टू एम की भी डिस्टेंस कितनी है, two point four, two M into two point four का होल स्क्वायर। एम की वैल्यू कितना दिया हुआ है, वन। जब उसको हम पुट करेंगे वन तो यहाँ पे जो आई ए हमारा निकल के आएगा, आई ए की वैल्यू निकल के आएगी thirty four point six K G metre square. देखो मैं पहले से ही सॉल्व करके लाया हूँ इसलिए आंसर डायरेक्ट लिख रहा हूँ, बट हर क्वेश्चन आप खुद से सॉल्व करके वेरीफाई करिए कि क्या सही आ रहा है कि नहीं, क्योंकि एग्जाम में आपको कैलकुलेटर नहीं दिया जाएगा, इसलिए खुद से हैबिट अभी से डालिए सॉल्व करने की। अब चलो बी एक्सिस के अराउंड लिखता हूँ। जब बी एक्सिस के अराउंड घूमेगा तो इस पे कौन कौन से प्रोड्यूस करेंगे, फोर एम और टू एम तो करेगा नहीं, कौन कौन सा करेगा, एक एम करेगा, एक थ्री एम करेगा। तो चलो लिखते हैं एम इंटू क्या आएगा आपका डिस्टेंस टू पॉइंट फोर का स्क्वायर प्लस अगला क्या है, अगला कौन सा मास है, three M, three M into two point four का स्क्वायर। यहाँ एम की वैल्यू कितनी है, एम की वैल्यू है वन। जब हम सारी वैल्यू पुट करेंगे, इसको सॉल्व करेंगे तो बी एक्सिस के अराउंड निकल के आएगा twenty three point zero K G metre square. ये रहा आंसर। चाहे आप ए के अराउंड घुमाओ, उसको कैसे निकालेंगे वो भी निकाल लिए। इसी तरह कभी आपको ट्रिंगल के अराउंड पूछेगा तो क्या आप नहीं निकालोगे, परपेंडिकुलर डिस्टेंस निकाल लेना, सारा क्वेश्चन आराम से सॉल्व कर दोगे। I hope आपको समझ में आ गया होगा। अगर कहीं भी कुछ भी डाउट है वीडियो को पॉज करिए, एक बार फिर से देखिए, सारा डाउट क्लियर हो जाएगा। देखो अगर आपको ज्योमेट्री नहीं आती तो आपको प्रॉब्लम्स होगी, इसलिए मैंने मैथमेटिकल टूल का एक सेशन बनाया है। जाइए उस प्लेलिस्ट में सत्रह से अठारह वीडियो हैं, देखिए सारा डाउट आपका क्लियर हो जाएगा। और अगर आप उसको नहीं सीखोगे, पूरे physics के दौरान आपको मैथ में सफ़र करने वाले हो, और जब मैथ आपकी कमज़ोर रहेगी तो physics आपसे सॉल्व नहीं होगा। चलिए अब अगला टॉपिक देखते हैं। क्वेश्चन समझ में आ गया कि नहीं? सिंगल मास का अगर रहे या मल्टीपल मास रहे तो हम उसको कैसे निकालते हैं, जो पॉइंट मास का केस होता था। चलिए अब कुछ और समझते हैं। Physical significance of moment of inertia. अब इसका दैनिक जीवन में क्या उपयोग है उसको हम समझते हैं कि इसकी फिजिकल मीनिंग क्या है। तो देखो इसका फार्मूला क्या है, आई इक्वल टू क्या था, एम आर स्क्वायर। अब अगर हमारा कोई ऑब्जेक्ट है वो किस पे किस पे डिपेंड कर रहा है, जो आई है वो हमारा मास पे डिपेंड कर रहा है, और जो आई है वो हमारा उस एक्सिस से जो रोटेट कर रहा है उसके डिस्टेंस के अराउंड डिपेंड कर रहा है। तो पहला मैं मास का कंडीशन लेता हूं, ठीक। अब देखो मान लेता हूं कि एक हमारे पास छोटा सा मास है, इसको मैं इस एक्सिस के अराउंड घुमाता हूं, एक एकदम बॉल है क्रिकेट बॉल, ठीक, इसको मैं इस एक्सिस के अराउंड घुमाता हूं। एक हमारा एक हजार के जी का बॉल है, ये मान लेते हैं एम है हमारा वन के जी, और अगला है हमारा जो मास मैं ले रहा हूं वो कितना है, अगला मास जो है वो मान लेते हैं टेन थाउजेंड के जी है। इसका एक गोला है जिसको इस एक्सिस के अराउंड घुमाया जा रहा है। और एम क्या है, एम वेरी हो रहा है, एम वेरी और क्या है, आर है हमारा कांस्टेंट, ठीक, आर है हमारा कांस्टेंट। एक्सिस और दूर बना दूं ताकि आपको प्रॉब्लम ना हो, ठीक। आर हमारा कांस्टेंट है। एक मिनट, इसको मैं एक्सिस थोड़ा दूर पे कर देता हूं ताकि आपको प्रॉब्लम्स ना हो। देखो ध्यान से समझिए कि इसकी फिजिकल मीनिंग क्या होने वाली है। यहाँ से यहाँ जो आर था वही है, यहाँ से यहाँ भी आर जो था वो सेम रहने वाला है। केवल क्या चेंज किए हैं हमने, मास इंक्रीज कर दिया है। अब आप बताओ moment of inertia किसका ज्यादा होगा, किसका? जिसका मास कम है उसका moment of inertia कम होगा, उसको घुमाना आसान होगा। लेकिन जिसका मास आप ज्यादा है उसका moment of inertia ज्यादा होगा। देखो ये दोनों एडवांटेज डिसएडवांटेज दोनों है। अगर एक बार ये मोशन में आ गया, इसको हम रोकेंगे तो ये तुरंत रुक जाएगा, लेकिन एक बार हैवी मास वाला अगर मोशन में आ गया तो इसको हम रोकेंगे तो काफी टाइम लगेगा रुकने में। समझ में आया कि नहीं? जैसे आप क्या देखते होंगे, व्हील, ये आप व्हील देखते होंगे ना बाइक या ये सब का, उस पे जो मासेस हैं वो इसके पूरे पेरीफेरी पे ही डिस्ट्रीब्यूट रहते हैं। देखा होगा ध्यान से, बीच बीच में कुछ इस तरीके से सपोर्ट डाले रहते हैं, ठीक। तो वहां पे हमें क्यों यहाँ पे डिपेंड करते हैं, ताकि moment of inertia हमारा अगर डिस्टेंस कांस्टेंट है ज्यादा से ज्यादा मिले। समझ में आया कि नहीं? तो यहां से हमें क्या निकल के आया, अगर हमारा m is very large, अगर हमारा m बहुत लार्ज है, m is very large, तो हमारा moment of inertia क्या होगा, तो जो हमारा कंपेयर टू m, तो हमारा moment of inertia ज्यादा होगा। अगर मास हम इंक्रीज करेंगे तो moment of inertia क्या होगा, moment of inertia हमारा इंक्रीज होगा उसी रेशियो में, अगर डिस्टेंस कांस्टेंट है। अगर हम m को घटाएंगे, अगर हम m को घटाएंगे तो क्या होगा, अगर हम मास को घटाएंगे तो moment of inertia भी हमारा घटेगा। अब जब moment of inertia घटेगा तो इसको इजी है रोटेट कराने में, और moment of inertia अगर ज़्यादा होगा तो उसको डिफिकल्ट होगा रोटेट कराने में। इसी तरह अगर आप एक्सिस चेंज करोगे, अगर मानो आप इस एक्सिस से घुमा रहे थे, मास कांस्टेंट है, तो आपको moment of inertia ज़्यादा लगेगा। अगर इसी को हम एक्सिस को एकदम पास ला दूं, फिर से घुमाना चालू करूं, तो जो हमारा moment of inertia लगेगा वो कम लगेगा, क्योंकि डिस्टेंस कम हो जा रही है। I hope आपको समझ में आ गया होगा कि इसका फिजिकल मीनिंग क्या होता है। इसी कारण आप फ्लाई व्हील ये सब देखे होंगे ना, पिछले लेक्चर में शायद मैंने आपको फ्लाई व्हील बताया था, जो थ्रेसर या जनरेटर में लगते हैं। जब हम इंजन बंद कर देते हैं वो तब भी घूमते रहता था। तो उसमें आप देखना बीच बीच में पूरा होल बना रहता है, उसका जो मेजर मास है वो कहाँ पे रहता है, उस, उसके पेरीफेरी पे रहता है, उसके चारों तरफ। क्यों? क्योंकि हमें ज़्यादा moment of inertia मिल सके। इस एक्सिस के अराउंड वो घूम रहा है। सोचो अगर हमारा फ्लाई व्हील यहाँ मैं बना रहा हूँ।
ये है हमारा फ्लाई व्हील, ठीक। तो इसके जो मास रहेंगे वो सारे हमारे इसके पेरीफेरी के चारों तरफ ही रहेंगे। यहाँ पे आप देखोगे तो क्या रहेगा, छोटा-छोटा होल बना रहा है। अगर इस एक्सिस का राउंड घूम रहा है, यहाँ पे छोटे-छोटे होल बने रहेंगे जिसपे मास नहीं रहेगा। वो क्यों? क्योंकि अगर हम डिस्टेंस जितना इंक्रीज करेंगे, मास डिस्टेंस से जितना ज्यादा दूरी पर होगा उतना ज्यादा हमें moment of inertia मिलेगा, और जितना ज्यादा moment of inertia मिलेगा हमारी एनर्जी उतना ज्यादा आ जाएगी। जब एनर्जी फ्लक्चुएट करेगी तो उसको आराम से मैनेज कर लेगा। इसलिए आप देखे होंगे जो हैवी मोटर या बड़ी बड़ी मोटरें होती हैं, इंजन्स होते हैं, उसमें फ्लाई व्हील बहुत हैवी लगते हैं, जो टरबाइंस और ये सब होते हैं। और जो छोटे इंजन्स या ये सब होते हैं उसमें फ्लाई व्हील बहुत ही छोटे लगते हैं। I hope आपको समझ में आ गया होगा उसका फिजिकल मीनिंग क्या है। आगे हम इस पे और क्वेश्चन करेंगे, आपकी क्लियरिटी अच्छे से समझ में आ जाएगी। समझ में आया कि नहीं हम इसको क्यों स्टडी कर रहे हैं? अगर कोई आपसे पूछे कि फ्लाई व्हील हुआ या कोई भी ऑब्जेक्ट या आपका व्हील हुआ, उस पे ज़्यादा मास हम पेरीफेरी पे क्यों रखते हैं? हम इसलिए रखते हैं कि हमें ज़्यादा से ज़्यादा moment of inertia मिले, क्योंकि अगर हम सेम मास कम दूरी पर रखेंगे तो हमारा वेस्टेज बहुत ही ज़्यादा होगा, मटेरियल हमारा ज़्यादा लगेगा। उससे बेटर है कि हम डिस्टेंस को इंक्रीज कर दें, तो हम यहाँ से मटेरियल बचा लेते हैं, और मटेरियल बचा तो जो भी प्रोडक्ट आप बच-, बना रहे हो उसका कॉस्ट सस्ता हो जाता है। तो ये रहा इंजीनियरिंग का एप्लीकेशन। I hope आपको समझ में आ गया होगा। अगर कहीं भी कुछ भी डाउट है वीडियो को पॉज करिए, एक बार फिर से देखिए, सारा डाउट क्लियर हो जाएगा। चलो अब अगला पॉइंट समझते हैं कि moment of inertia किस पे किस पे डिपेंड करता है। तो जो आपका moment of inertia है, मान लेते हैं एक्सिस है, यहाँ से घूम रहा है, कोई हमारी बॉडी है जिसका मास m है और यहाँ से यहाँ डिस्टेंस कितना है r। तो जो moment of inertia आएगा क्या आएगा, I equal to M R square, ये हमारा moment of inertia आएगा। अब ये किस पे किस पे डिपेंड करेगा? पहला तो हमारा डिपेंड करेगा कि ये जो बॉडी है उसका मास कितना है, जो मैंने शुरू में ही सिखाया। दूसरा उसका size and shape of the body. अब अगर इसी बॉडी के मास को आपने देखा जो फ्लाई व्हील है उस पे आप कैसे उसका शेप बनाए हो, हर का moment of inertia अलग-अलग आता है। अभी आप disc, circular disc, hemispherical, cylinder, हर चीज का आगे सेशन में हम कवर करेंगे। तो जैसे जैसे हम शेप बदलेंगे वैसे वैसे हमारा moment of inertia चेंज होगा। तो अगर हम moment of inertia हमें सेम चाहिए, हम मास रिड्यूस करके डिस्टेंस इंक्रीज करके उसको अचीव कर सकते हैं। तो दूसरा पॉइंट है वो किस पे डिपेंड करेगा, size and shape of the body, कि आपके बॉडी का क्या साइज है और किस शेप में बनी हुई है। तीसरा point, distribution of mass about axis of rotation. इस एक्सिस के अराउंड अगर ये घूम रहा है तो मास कैसे आपके डिस्ट्रीब्यूट है, इसका और बेटर एग्जांपल यहां से देखिए। अगर ये मैं मान लूं इस एक्सिस के अराउंड घूम रहा है इसके मिडल में, अब कुछ मास जो है इधर जो है कुछ ज्यादा मास है, ये सब जो सॉलिड कर रहा हूं और इधर कुछ है कम मास। तो जो आपका moment of inertia है ये भी किस पे डिपेंड करेगा, जिस एक्सिस से घूम रहा है उसके अलोंग आपके मास कैसे डिस्ट्रीब्यूट है उस पॉइंट पे भी डिपेंड करेगा। चौथा point, position and orientation of the axis of rotation with respect to the body, कि आपका जो एक्सिस रोटेट हो रही है उस बॉडी के रिस्पेक्ट में वो कैसा ओरिएंटेशन है। जो पहला क्वेश्चन मैंने कराया था, देखो फिर से उसको यहाँ डायग्राम बना दे रहा हूँ, वहाँ क्या थे, दो मास थे। अगर हम इसके अराउंड घुमा रहे थे तो कुछ अलग आ रहा था, अगर हम उसी पार्टिकल को बी के अराउंड घुमा रहे थे तो अलग आ रहा था, उसी पार्टिकल को हम अगर सी के अराउंड घुमा रहे थे तो हमारा अलग आ रहा था, एक्सिस का ओरिएंटेशन चेंज कर दे रहे थे। अगर उसी को हम इस एक्सिस के अराउंड घुमा रहे थे तो हमारा जो आ रहा था moment of inertia वो भी डिफरेंट आ रहा था। तो किस किस पॉइंट पे डिपेंड करता है, mass of the body, size and shape of the body, distribution of mass about the axis of rotation, और चौथा पॉइंट है position and orientation of the axis of rotation with respect to the body. तो ये रहा moment of inertia का एकदम बेसिक सा कॉन्सेप्ट। इसको अच्छे से समझ लीजिएगा क्योंकि एग्जाम में आपको डायरेक्ट इस पे ऑब्जेक्टिव में क्वेश्चन पूछेगा। खासकर जो NEET के एग्जाम दे रहे होंगे उसमें तो इस कॉन्सेप्ट पे क्वेश्चन कई बार पूछे जा चुके हैं। चार ऑप्शन बना देगा कि moment of inertia आपका किस पे डिपेंड करेगा, तीन सही देके कोई एक और दे देगा, बोलेगा इसमें से गलत ऑप्शन चूज करिए। तो अगर आपको नहीं पता रहेगा कॉन्सेप्ट तो आप उसको नहीं सॉल्व कर पाओगे। इसलिए ये सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट हैं, एक एक को अच्छे से समझिए और क्वेश्चन को समझने की कोशिश कीजिए कि किस फॉर्म में पूछा जाएगा। एक बार आपका क्वेश्चन सॉल्व करने का एल्गोरिदम बन गया, फिर कैसा भी एग्जाम में क्वेश्चन आया आप उसको आराम से सॉल्व कर दोगे। तो ये रहा आज का सेशन जो moment of inertia का एकदम बेसिक सेशन था। इसमें हमने सिंगल पार्टिकल अगर किसी एक्सिस से आर डिस्टेंस पे है उसका moment of inertia कैसे निकालते हैं वो सब डिस्कस किया, moment of inertia क्या होता है वो डिस्कस किया, फिजिकल सिग्निफिकेंस समझा और मोमेंट ऑफ एरिया किस किस टॉपिक किस किस पे डिपेंड करता है उसको समझे। अगले लेक्चर में हम moment of inertia जो कंटिन्यूअस डिस्ट्रीब्यूशन मास होते हैं जैसे आपके सिलेंडर, रॉड, आपका डिस्क हो गया, रिंग हो गया, वो सब का हम कैसे निकालते हैं वो सबको हम आराम से सीखेंगे। तो अगला लेक्चर भी आप देखिएगा, अच्छे से moment of inertia आपका क्लियर हो जाएगा, क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट को ये समझ में ही नहीं आता। बस आपको बेसिक कॉन्सेप्ट पकड़ के रखना है जो मैंने आपको सिखाया है। मास जिस एक्सिस से घूम रहा है वहां से परपेंडिकुलर डिस्टेंस का स्क्वायर। I hope आपको समझ में आ गया होगा आज का सेशन। कमेंट करके जरूर बताना वीडियो आपको कैसा लग रहा है, आपको समझ में आ रहा है कि नहीं, क्योंकि जब तक आप लोग फीडबैक नहीं दोगे हमको नहीं समझ में आएगा कि आपको कुछ समझ में आ रहा है कि नहीं। यहाँ पे आपको बताने का एक ही मीडियम है, कमेंट। तो कमेंट जरूर कीजिए ताकि हमें पता भी चले कि कितने स्टूडेंट हैं जो सीरियसली इसको देख रहे हैं।
और अगर आप लोग हमारे चैनल से physics स्टडी कर रहे हैं, आप बेफिक्र होकर देखिए, आपका physics में एक सिंगल क्वेश्चन भी नहीं रुकेगा, क्योंकि जितना कंटेंट मैं आपको प्रोवाइड कर रहा हूँ, आपने देखा होगा इसके अलावा मैं एक क्वेश्चन प्रैक्टिस की सीरीज करवाता हूँ जब चैप्टर खत्म होता है, और यहाँ पे भी बहुत सारे क्वेश्चन कराता हूँ हर कॉन्सेप्ट पे। अगर आपने इतना कर लिया ना तो आपका physics में एक सिंगल क्वेश्चन भी नहीं रुकेगा। बस आप कॉन्सेप्ट को समझिए, टाइम मिले पीवाईक्यू को उठाइए, उसको प्रैक्टिस कीजिए, समझिए, उसके अलावा कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं है। और आपने देखा होगा JEE मेन 2024 का जो एग्जाम हुआ था उसमें जितने क्वेश्चन आए थे सारे हमारे नोट से ही आए थे। अब भी से मैं बोल रहा हूँ, जो JEE मेन 2024 का एग्जाम होगा और NEET में, वो सब सारे क्वेश्चन फिर से नोट से ही आएंगे। एग्जाम खत्म होगा, मैं फिर से आपको वीडियो का प्लेलिस्ट बना के दिखा दूंगा कि देखिए जो जो मैंने पढ़ाया वही वही एग्जाम में आया। तो इसलिए आप अच्छे से ट्रस्ट करके पूरा लेक्चर देखिए, आप physics में एक भी क्वेश्चन नहीं गलत होगा। जिस दिन आप एग्जाम दोगे उस दिन आपको समझ में आएगा कि हमने physics एकदम राइट जगह से स्टडी किया है। तो चलिए इसी के साथ आज का सेशन समाप्त करते हैं। कमेंट करके बताना वीडियो आपको कैसा लगा। अगर चैनल पर पहली बार आए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन को ऑन कर दें, ताकि मैं जैसे ही कोई वीडियो डालूं सबसे पहले आप तक नोटिफिकेशन जाए। हमारे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, सब्सक्राइब करें व लाइक करें। Thank you.